Nature cures not the physician, यानी कि हमारी जो प्रकृति है वो हमें जो है स्वस्थ रखती है। दुनिया की कोई दवाई, कोई सर्जरी, कोई प्रोसीजर ऐसा नहीं है जो हमें हमारी स्वस्थता प्रदान कर सके। फ्रांस के एक विद्वान चिकित्सक माजेंदी उनका नाम था, और उन्होंने फ्रेंच एकेडमी, वे फ्रेंच एकेडमी में शरीर विज्ञान के अध्यक्ष थे, और उन्होंने एक प्रयोग किया। पेरिस के एक हॉस्पिटल में उन्होंने रोगियों को तीन भागों में बांटा। एक वर्ग को तो जो general protocol of medical world का जो मेडिसिन का प्रोटोकॉल होता है वो मेडिसिन्स दी गई, और ये वही ये इन्फ्लुएंजा लाइक और जो बुखार और वायरसेस के चलते जो बीमारियां हो जाती हैं उ, उसी प्रकार के पेशेंट्स थे जिनको उन्होंने तीन वर्गों में बांट बांट दिया। एक वर्ग को तो उन्होंने प्रॉपर मेडिकल मेडिकेशन दी, दूसरे वर्ग को उन्होंने घरेलू दवाइयां दी, और तीसरे वर्ग को कोई दवा नहीं दी। परिणाम स्वरूप जिस वर्ग ने कम दवाएं खाई वो अधिक दवा खाने वाले वर्ग से अच्छा रहा, और जिन रोगियों ने बिल्कुल दवा नहीं खाई वे सबसे चंगे रहे। एक और एक्सपेरिमेंट में उन्होंने जब आगे चलकर आ, ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स और उसके रोगियों को जब दो वर्ग में बांट के फिर से ये एक्सपेरिमेंट किया, तो उन्होंने जिस वर्ग को जो है दवाइयां दी और और एक वर्ग को दवाइयां बिल्कुल नहीं दी, तो बस प्राकृतिक चिकित्सा के प्रयोगों द्वारा ही उन्हें रखा गया। तो ये पाया गया जो पहला वर्ग जिसको मेडिसिन इत्यादि दी गई, उस वर्ग के एक चौथाई जो रोगी थे उनकी मृत्यु हो गई, और जिस वर्ग को दवाएं बिल्कुल नहीं दी गई थी उनमें से एक भी एक की भी मृत्यु नहीं हुई। तो इस तरह से हमारा इतिहास गवाह है। ये इस तरह के प्रयोग और टाइम एंड अगेन हमारे नोबेल लॉरेट्स और मेडिकल एक्सपर्ट्स बार बार ये बताते आए हैं कि दवा बीमारियों से जितने लोग नहीं मरते उससे कहीं गुना ज्यादा जो लोगों की मृत्यु होती है वो एडवर्स ड्रग रिएक्शन के चलते होती है, दवाइयों के साइड इफेक्ट्स के कारण होती है। और आज इस प्रेजेंट टाइम्स में भी यही हो रहा है। म्यूकोरमाइकोसिस विच को जिसको जो है black fungus भी कहा जा रहा है, ये बहुत एग्रेसिव तरीके से पेशेंट की इम्यूनिटी को, सिस्टम को वीक करता है। और स्पेशली जो ऑलरेडी कोमॉर्बिड कंडीशन में लोग हैं, डायबिटिक है, कोविड है, और साथ साथ उनको स्टेरॉइड्स इत्यादि दिए गए, तो उस तरह से उनकी इम्यूनिटी और भी लो हो जाती है। और ये जो म्यूकोमाइकोसिस स्पोर्स होते हैं, ये हमारे सॉइल में, हवा में, भोजन में, हर जगह पाए जाते हैं। याद रखिए कि हमारा जो मानव शरीर है वो नाइन्टी परसेंट माइक्रोब्स ही है। हमारे भीतर, हमारे बाहर, चारों तरफ जो है हम लोग वायरसेस, पैथोजेंस, माइक्रोब से घिरे हुए हैं। लेकिन वो कब घातक रूप धारण करते हैं? जब हमारी इम्यूनिटी लो होती है, जब हमारे भीतर टॉक्सिक वातावरण होता है और उनको वहां ब्रीड करने का मौका मिल जाता है, फलने फूलने पनपने का मौका मिल जाता है। और आज जो है एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया जी ने भी यही कहा है कि ये जो black fungus हो रहा है, ये because of misuse of steroids Covid patient इत्यादि में विद कोमॉर्बिड कंडीशंस, जिनको स्टीरॉइड्स का स्टीरॉइड्स को भर भर के दिया जा रहा है, तो ये मेजर कॉज है ये black fungus. क्योंकि अब जब इस स्टीरॉइड्स जब हम लेते हैं अपनी बॉडी में, तो हमारी जो नेचुरल इम्यूनिटी है वो सप्रेस हो जाती है और स्टीरॉइड्स हमारी बॉडी टेक ओवर कर लेते हैं। तो जरा भी कोई बाहर से पैथोजन माइक्रोब से जो है हमारी बॉडी लड़ नहीं पड़ पाती और फिर जो है हमारी फेटल कंडीशन हो जाती है। तो याद रखिए कि ये जो सेकेंडरी इन्फेक्शन है, प्राइमरी कोविड आया उसके बाद जो है उसका आ, मैंने बार बार कहा है कि करेक्ट मैनेजमेंट अगर नहीं होगा तो वो घातक रूप ले लेगा। तो जब प्राइमरी इन्फेक्शन आया, आपने बहुत दवाइयां ली और ये स्टीरॉइड्स इत्यादि लिए, तो उसके कारण जो है आपकी इम्यूनिटी जो है और भी डाउन चली जाएगी और फिर आपको जो है ये सेकेंडरी इन्फेक्शन जो होंगे, जिससे जिसमें किसी से भी इन्फेक्शन हो सकते हैं, बैक्टीरिया से, वायरस से, आसपास जो भी जीवाणु हैं, जब हमारे भीतर की रोग प्रतिरोधक क्षमता ही नहीं रहेगी तो कोई भी जरा सा जो है कीटाणु हमारे पर आक्रमण करके हमारी स्थिति को गंभीर कर सकता है। तो यहाँ मेजरली बात समझने की क्या है कि ultimately nature cures not the physician.
The very first signs आपके किसी इन्फेक्शन के, किसी बीमारी के होते हैं। तो सबसे पहले जिस तरह से मैं टाइम एंड अगेन हम लोग चर्चा करते आए हैं कि प्राकृतिक तरीकों से जो है हम हमें जो है उसका समाधान करना है। आ, नहीं तो देख लीजिए आपके सामने उसका जो है आज जो black fungus और न जाने कितने इन्फेक्शन आ जाएंगे उसका, क्योंकि अंत ही नहीं है किस किस इन्फेक्शन से, बैक्टीरिया से, वायरस से हम लड़ेंगे। तो हमें बाहर जो है उन उनसे बचाव करने के तरीके की बजाय क्यों नहीं हम अपने भीतर का जो जीवनी शक्ति है उसको सशक्त कर लें, उसको मजबूत कर लें प्राकृतिक तरीकों से, योग आसन Pranayam से, प्रकृति के दिए हुए टॉनिक से, सूर्य से, हवा से और अपने मानसिक शांति द्वारा। तो इस तरह से हमें अपनी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, हमारी जीवनी शक्ति है, हमारी प्राण ऊर्जा है, उसका हास नहीं होने देना है, क्योंकि अल्टीमेटली आपकी वो इम्यूनिटी जो है, आपकी जो वाइटैलिटी ही है, वही सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र है आपको स्वस्थ और निरोगी रखने के लिए। तो इस रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए, जैसे अभी कुछ क्वेश्चंस भी देख रही थी मैं ग्रुप में कि कोविड के बाद किसी का लो बीपी हो रहा है, तो किसी को कोई समस्या आ रही है, तो ये सब समस्याएं जो है ना आए, और यदि आ गई हैं तो भी अब रास्ता जो है मेडिसिन का नहीं है, प्राकृतिक उपचारों का है, प्राकृतिक तरीकों का है और प्रयोगों का है। वही प्रयोग जो टाइम एंड अगेन हम बार बार अभी तक, और साथ साथ डाइटरी मॉडिफिकेशन। तो सबसे पहले जैसे आ, हम पहला रूल, जो फर्स्ट रूल आपकी जीवनी शक्ति और अपनी भीतरी शक्ति को और अधिक सक्षम और अधिक शक्तिशाली बनाने के लिए, हम यदि हमें बुखार है, कोई इन्फेक्शन है, अचानक से sudden onset of acute illness है, तो सबसे पहला कार्य जो हमें करना है, हमें तुरंत फास्टिंग पर आ जाना है। उस समय याद रखिए, रोग और कुछ नहीं है, हमारी जीवनी शक्ति का, हमारी जीवनी शक्ति की एक सफल चेष्टा है हमारे शरीर से विकार और विजातीय द्रव्य को बाहर निकालने की। तो जैसे ही हमें बुखार हुआ या लूज मोशन हुए, हेडेक हुआ या वॉमिटिंग सेंसेशन है या कोई भी डिस्कम्फर्ट है, हेडेक है, तुरंत हमें भोजन का त्याग कर देना है, क्योंकि भोजन को खाकर उसको पचाने में जो हमारी जीवनी शक्ति का बहुत अधिक बल लगता है, लेकिन जब हम रोगी हैं, जिस समय हमारी प्रकृति जो है हमारे शरीर से विकार निकाल रही है, जिसे हम रोग कहते हैं, रोग हमारे मित्र है, शत्रु नहीं है, और ये हमारे शरीर से विकार निकालने का एक अभियान है। तो हमें उस जीवनी शक्ति को सपोर्ट करना है। केवल लिक्विड डाइट तीन दिन तक अगर आप करेंगे तो आपकी कोई भी समस्या हो, हेडेक हो, बुखार हो, लूज मोशन हो, वॉमिटिंग हो या किसी प्रकार का डिस्कम्फर्ट है, वो आप फास्टिंग करेंगे जिसमें कि आपको लिक्विड डाइट प्रोटोकॉल लेना है। पहले दिन जो है आप छह से आठ ग्लास नारियल पानी, छह से आठ ग्लास मौसमी, संतरा, पाइनएप्पल या नींबू पानी के आप ले सकते हैं बिना उसमें नमक चीनी डाले। और सेकंड डे जो है आपका होना चाहिए तीन से चार ग्लास नारियल पानी, तीन से चार ग्लास आपका जो है सिट्रस फ्रूट जूस, और रात को आप ढाई सौ तीन सौ ग्राम खीरे, टमाटर इत्यादि खा के, और अगर फीवर है तो आप अपने पेट पर, माथे पर कोल्ड वेट बैंडेज, जैसे मैंने बताया था, टॉवल को पानी में भिगोकर आप उसको रखिए, आंखों पर रखिए। और तीसरे दिन तक अपना जो बॉडी है विकार, क्योंकि आपने उस जीवनी शक्ति का हास नहीं होने दिया, अत्यधिक भोजन खाकर और शक्ति का क्षीण नहीं हुआ, तो वो शक्ति जो है, वो जीवनी शक्ति आपके शरीर को तीसरे दिन तक बुखार जो है काफी हद तक सौ तक पहुंच जाएगा, तो भी घबराने की जरूरत नहीं है। एक सौ एक, एक सौ दो भी होता है तो भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि याद रखिए ये बुखार आपकी जीवनी शक्ति ने आपके शरीर से विकार को जलाकर और नाश करके आपके शरीर को स्वच्छ निर्मल करने के लिए और आपको स्वस्थ करने के लिए टेम्परेचर रेज किया है। तो उससे एकदम घबरा कर उसको एकदम से कम करने की चेष्टा ना करें, केवल प्रकृति का सहयोग दें। इस दौरान जो है जब आपका इसके बाद भी तीन दिन के बाद अगर बुखार रहता है तो फास्टिंग कंटिन्यू करिए, आप फलाहार पे आ जाइए, किशमिश पानी पीजिए, एक कप दूध में जो है नींबू डाल के जो उसका पनीर जैसे बनाते हैं तो पानी अलग और पनीर अलग हो जाता है, तो उस पानी को, लेकिन याद रखिए थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी सारा दिन में ये सारे प्रकार के जो लिक्विड्स मैंने बताए हैं उसको हर दो घंटे तीन घंटे में बहुत ही धीरे धीरे एक कप को, ग्लास को पीना है, सिप सिप करके, और इस तरह से आपका बॉडी हाइड्रेटेड रहेगी। और बहुत ही ये सुपाच्य है सारी लिक्विड डाइट, तो आपकी जीवनी शक्ति पे बोझा, एक्सेस लोड नहीं पड़ेगा और आपकी सारी शक्ति जो है हीलिंग में जाएगी। तो ये आपको प्रोटोकॉल डाइट का रखना है। पेट पर आप जो है पट्टी लपेटेंगे और इसके साथ साथ जो है आप पेट की लपेट, जिन लोगों को कफ, कोल्ड इत्यादि है, छाती की लपेट, और याद रखिए जब फीवर है तो ये छाती की लपेट, पेट की लपेट आप बांधेंगे तो वो बॉडी के टेम्परेचर से जल्दी जल्दी गर्म हो जाएगी। तो हर पंद्रह मिनट में, वैसे तो ये लपेट की ड्यूरेशन हम कहते हैं चालीस मिनट की होती है एक बार बांधने के लिए, लेकिन जब बुखार की स्थिति में आप बांधेंगे तो भीतर का जो भिगो के आपने गीली लपेट बांधी है वो बड़ी जल्दी गर्म हो जाएगी, तो इसीलिए उसको आपको हर पंद्रह मिनट में बदलना पड़ेगा। और अब जो है जिनका क्या कहते हैं बुखार नहीं है और जो कोई ऐसी कंडीशन में नहीं है, लेकिन आगे एज अ प्रिवेंटिव मेजर अगर उनको अपना जो है स्वस्थ और जीवनी शक्ति को बरकरार रखना है तो उनको ऐसे कौन से फाइव स्टेप्स लेने हैं जिससे कि उनकी जीवनी शक्ति, उनकी वाइटैलिटी जो है बढ़ी रहे, बनी रहे और उनके लिए सदा जो है उनको निरोग निरोगिता प्राप्त कराने के लिए सदा उनका साथ दे। तो ऐसे ही स्टेप्स में सबसे पहला नंबर वन स्टेप मैंने जो बताया था वो था आपके शरीर का घर्षण। जब आप नहाने जाएंगे, नहाने से पहले बड़ी तेजी से आप शरीर का पूरी तेजी से आप जो है उसको घर्षण करेंगे। कोई कपड़े की, कोई ब्रश की जरूरत नहीं है, आप अपने हाथों से खूब तेजी से, जैसे आप बाथरूम में गए फर्स्ट उतार के और सर से आप शुरू करेंगे, ये घर्षण आपका विद इन फाइव मिनट्स आपका फाइव टू सेवन मिनट्स में कंप्लीट हो जाएगा। एक एक अंग को, शरीर को जो घर्षण है, जो फ्रिक्शन है, वो आप सर से शुरू करेंगे। सबसे पहले सर को बड़ी तेजी से रगड़ेंगे, फिर आप फेस पे उसको फ्रिक्शन करेंगे और गले को, फिर छाती पे और फिर पेट पर। इसके बाद आप आएंगे हाथों पे, जहां जो घर्षण शुरू होगा हमारा हाथ के कलाई से, और फिर धीरे धीरे ऊपर जाते हुए शोल्डर तक जाएंगे। इस क्रम के बाद आप जो है नीचे पैरों से शुरू होके ऊपर टांगों और जांघों की तरफ आएंगे। इस तरह से बड़ी तेजी से आप जब घर्षण करेंगे तो आपके शरीर में एक रेडनेस आएगी और एक विद्युतीकरण होगा और आपका जो है शरीर में हीट जनरेट होगी। और उसके बाद तुरंत जो है आप सादे ठंडे पानी से नहाइए, तो जो है आपके भीतर का जो मेटाबॉलिज्म है, आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है, वो इमीडिएटली पेप अप होगा और आपको सशक्त शक्ति प्रदान करेगा। और याद रखिए, मोर देन Fifty percent of the ailments ये पाई गई हैं जिन्होंने ये छोटा सा प्रयोग, हम लोग सभी daily नहाते हैं, बस नहाने से पहले ये घर्षण करें अवश्य, तो more than fifty percent of the ailments आप उससे निजात पा जाएंगे। इसके बाद जो सेकंड है कि daily dose of point two gram of vitamin C, ये इतनी क्वांटिटी आपकी इम्यूनिटी के लिए आवश्यक है प्रतिदिन। और इसके लिए आप एक बड़ा अमरूद खा सकते हैं, दो बड़े संतरे और तीन आम, चार टमाटर, एक कटोरी मटर, और या फिर तीन चार प्रकार के आप जो है 500 से 700 ग्राम फ्रूट्स daily अपने ब्रेकफास्ट में 12 बजे तक खाइए। इससे आपको सारे मिनरल्स, विटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे जो भीतरी आपकी जो है इम्यूनिटी Boost करेंगे। इसके साथ जो तीसरा स्टेप है वो है अवॉइड एनिमल फूड्स। जी हाँ, एनिमल या मांस इत्यादि, अंडा, मच्छी, चिकन, मटन इत्यादि, इन सब का भोजनों का अगर आप अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो पशुजन्य खाद्य पदार्थ का त्याग करना होगा। पशुजन्य पदार्थ में डेयरी प्रोडक्ट्स भी आते हैं, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स भी आते हैं, तो उनका भी आप जो है अपनी अपना जो भीतरी वाइटैलिटी को अगर आप स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, इम्यूनिटी को Boost करना चाहते हैं, तो इनसे भी आप जो है धीरे धीरे इनको अपने जीवन से निकालिए, क्योंकि बहुत सारी रिसर्चेज ये आपको रिसर्च जनरल, ये कोई मैं अपने मन से नहीं बता रही हूँ, ये रिसर्च ने ओवर द इयर्स ये बताया है कि दूध के सेवन से हार्मोनल इम्बैलेंसेस, ऑटो इम्यून डिसीजेस और बहुत सारे ये ऐसे रिसर्च से डाटा प्राप्त हुए हैं जिनसे ये पता चलता है कि हमारे भीतर का जो जो इवन ट्यूमर्स, फाइब्रॉइड्स इत्यादि भी बनते हैं, और स्पेशली बोन डिसीजेस भी ऐसे प्रदेशों में, फिनलैंड, डेनमार्क ऐसे देशों में पाई गई जहां पर ये दूध का कंजम्पशन बहुत ज्यादा था। तो इसीलिए अवॉइड ऑल एनिमल प्रोडक्ट, जो भी जानवरों से आती हैं चीजें उनका हमें अपने जीवन में उसको हटाना पड़ेगा। और चौथा जो हमारा पावर हाउस है, natural sunlight, the greatest disinfectant. और देखिए फ्री है, भगवान ने हमें ये जो है सन की ऊर्जा, हमें इसमें कोई पैसा नहीं लगता। तो daily dose of sunshine thirty minutes आप daily अपनी दिनचर्या में इसका सेवन करें और इससे लाभ उठाएं। आपके more than 90% of the diseases जो हैं, can you imagine more than 90% of the diseases will be cured if you take daily dose of sunshine. आप सुबह की ताजी हवा में डीप ब्रीदिंग कीजिए। और इसके साथ जो पांचवा जो है वो है हमारी लपेट। जी हाँ, टाइम एंड अगेन मैं आपको बताती आई हूँ कि अगर हमारा पाचन संस्थान ठीक नहीं है, अगर हमारे भीतर कंजेशन है, तो उस अंग को, जिस अंग में भी कंजेशन है, वहां पर सक्रियता लाने के लिए, वहां का मेटाबॉलिज्म पेपअप करने के लिए पेट की लपेट, छाती की लपेट, घुटने की लपेट, गले की लपेट, ये सब लपेट जिसमें कि एक ठंडी पट्टी और एक गर्म पट्टी होती है, इसका रेगुलर अपने दिनचर्या का जो है हिस्सा बनाइए। और ऐसा पाया गया है कि मोर देन 15 इयर्स से भी जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन थी, पेट की गैस की समस्याएं थी, तो वो तक दूर हो गई उनका लोगों को जब उन्होंने नियमित लपेट बांधी। और लपेट के विषय में डिटेल जानकारी आपको मेरे YouTube चैनल पे, आपको जो है हमारे Adhyatm Sadhna Kendra के preksha डॉट कॉम पे सभी वीडियोस मिलेंगी, तो वहां से आप जो है, और इसको हमने डेमोन्स्ट्रेट किया है लपेट किस तरह से बांधी जाती है। और जो छाती की लपेट है वो एक ब्रोंको डायलेटर का काम करती है, जो आपके लंग्स में जो विकार, चिपचिपा मैटर, बलगम इत्यादि जमा हुआ है, उसको जो है पिघला कर और उसको अपनी जगह से मल को, वो विकार को उखाड़ कर वो जो है दूर करती है। तो इस तरह से जो है आपको इन सारे स्टेप्स का पालन अगर आप दिनचर्या में करेंगे तो आपको जो है कोई भी दुनिया का वायरस, कोई भी पैथोजन जो है आपके भीतर रोग पैदा नहीं कर सकता। तो इन्हीं शब्दों के साथ आ, मैं अपने लेक्चर को विराम देती हूँ। याद रखिए, the nature cures not the physician. और thank you, and then we will go for the questions. अगर आपको कोई प्रश्न है पूछना चाहते हैं। लपेट ऑल्सो फॉर नी पेन, जी हाँ बिल्कुल, घुटनों के दर्द में बरसों जो है, आ, मैं अपने ही उदाहरण से बताऊं कि मेरी माताजी को नी रिप्लेसमेंट के लिए आज से कम से कम 15-20 साल पहले डॉक्टर्स ने बोल दिया था, बट आज तक कोई ऑपरेशन नहीं कराया, कुछ नहीं, लेकिन रेगुलर घुटने की लपेट जो है काफी आराम देती है, तो इसका प्रयोग जरूर करें और आप ऑर्डर कर सकते हैं हमारे केंद्र में और आपको लपेट जो है डिलीवरी हो जाएगी। जी हाँ, आ, इसके साथ अन्य कोई प्रश्न है? Alka ji, can we consume raw mango for vitamin? Oh yes, आप आ, तीन आम खा सकती हैं, कच्चे नहीं खा पाएंगी, पके हुए बढ़िया आम खाइए ना, विटामिन सी आपको कच्चा आम तो कोई तीन नहीं खा पाएगा, बहुत खट्टे होते हैं। तो आम जो है आप, जैसे हम आजकल बहुत आम आ रहे हैं, बड़े स्वाद से खाते हैं, तो यदि आप तीन आम खा लेते हैं तो आपको विटामिन सी की डेली डोज का जो क्वांटिटी है वो मिल जाती है। जी, किडनी प्रॉब्लम में लपेट यूजफुल है क्या? बिल्कुल है। देखिए मैंने कहा जिस ऑर्गन में भी कोई परेशानी है इसका मतलब समझ जाइए।